दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि माँ बाप अपने प्यार का हवाला देकर बच्चों को अपनी पसंद के लड़के या लड़की से शादी करने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। इसी के एवज में केरल हाई कोर्ट ने एक बहुत ही अहम फैसला सुनाया है और पहले भी इसके रिलेशन में काफ़ी सारे जजमेंट आ चुके हैं। तो आइए बात करते हैं इस लेटेस्ट जजमेंट की, ये क्या था मामला और इस जजमेंट में हाई कोर्ट ने क्या कहा। केरल हाई कोर्ट ने अपने इस अहम फैसले में कहा कि जीवन साथी चुनने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है। बच्चे जब 18 साल के हो जाते हैं तो वो बालिग माने जाते हैं और वैसे भी जीवन साथी चुनने का अधिकार एक मौलिक अधिकार है और इस अधिकार से किसी भी बच्चे को या किसी भी इंसान को वंचित नहीं किया जा सकता। इस केस की सुनवाई जस्टिस राजा विजय राघवन वी और जस्टिस पी एम मनोज की बेंच कर रही थी और इसमें 3 जून 2024 को फैसला सुनाया गया और इसका केस टाइटल है अल्ताफ जे मोहम्मद वर्सेस जिला पुलिस प्रमुख। मामले की बात करें तो यहाँ पर जो याचिका करता है उनका नाम है अल्ताफ जे मोहम्मद, जिनकी एज है 26 साल और वो सिविल इंजीनियर हैं। उन्होंने एक बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर की थी। उन्होंने दावा किया था कि उनकी जो साथी हैं उसकी एज 27 साल है, जो कि खुद भी एक इंजीनियर है और उनके पिता और घर वालों ने उन्हें अवैध रूप से घर में बंदी बनाया हुआ है क्योंकि उन दोनों ने इंटर रिलीजन मैरिज की है। कानूनी मुद्दे की बात करें तो इसमें मुद्दा ये था कि महिला को उसके पिता के द्वारा घर में बंद करना उसकी स्वतंत्रता पर अवैध रूप से प्रतिबंध लगाना है। इस मामले में कानूनी मुद्दे की बात करें तो पहला मुद्दा ये था कि क्या किसी महिला को उसके पिता या घर वालों के द्वारा घर में कैद किया जा सकता है। दूसरा मुद्दा ये था कि क्या बालिग होने के बाद युवाओं को अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार है या फिर नहीं। कोर्ट ने इस मामले में कहा कि अगर किसी युवा को उसके मौलिक अधिकारों का पालन करने से रोका जाता है तो वो संविधान के आर्टिकल 19 और 21 के अंतर्गत उल्लंघन माना जाता है। इस मामले के दौरान कोर्ट ने महिला से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर बात की, जिससे ये पाया गया कि वो महिला अपने प्रेमी के साथ रहना चाहती थी, मगर उसका परिवार इस चीज के लिए राजी नहीं था। कोर्ट ने इस मामले में कहा कि हैबिस कॉर्पस की याचिका का मेन पर्पस ये देखना होता है कि किसी को भी कानून की इजाजत के बिना उसकी स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा और राज्य का ये कर्तव्य होगा कि ये सुनिश्चित करे कि वो लोगों के अधिकारों की रक्षा करेगा। और इसमें कोर्ट की ये भूमिका होगी कि बंदी बनाए गए व्यक्ति को कोर्ट के सामने प्रस्तुत किया जाएगा और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि उसकी स्वतंत्रता पर किसी तरह की रोक न लगी हो। सुप्रीम कोर्ट ने भी Anuj Garg versus hotel association के मामले में एक अहम फैसला सुनाते हुए कहा था कि भारत के नागरिक को अपने जीवन को अपनी शर्तों पर जीने की इजाजत है।
माता पिता का प्रेम या फिर चिंता उनके मैरिज करने में बाधा उत्पन्न नहीं कर सकता। बच्चों को अपना जीवन साथी चुनने का पूरा अधिकार है। किसी को भी चुनने का जो अधिकार है वो भारत का संविधान के आर्टिकल 19 और 21 के अंतर्गत मौलिक अधिकारों में रखे गए हैं और कोई भी इंसान किसी के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं करेगा। तो इस तरह से केरल हाई कोर्ट ने इस केस में याचिका को एक्सेप्ट करते हुए महिला को कोर्ट में महिला को कोर्ट में प्रस्तुत करने की इजाजत दी। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।